दोस्तों, क्या आप अपने Google Drive में lock लगाना चाहते हैं जिससे आपके Google Drive को कोई भी ओपन न कर सके या कोई भी आपके फ़ोटो को Google Drive में न देख सके? अगर आप भी अपने Google Drive में lock लगाना चाहते हैं, वो भी बिना किसी ऐप के, तो फिर चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग में आइए, सेटिंग को ओपन कर लीजिए। ओपन कर लेने के बाद थोड़ी सी नीचे आएंगे तो आपको दिखाई देगा ऐप्स, ऊपर नीचे हो सकता है आपको ऐप्स देख लेना है। उसके बाद इसी ऐप्स पे क्लिक कर लीजिए। क्लिक कर लेने के बाद आपको सबसे नीचे दिखाई देगा ऐप लॉक, इसी ऐप लॉक पे क्लिक कर लीजिए। उसके बाद आपको इस तरीके से ओपन हो जाएगा। नीचे दिखाई देगा टर्न ऑन, टर्न ऑन पे क्लिक कर लीजिए। आपको यहाँ पे password क्रिएट कर लेना है। आपको हमारी स्क्रीन में ब्लैक ब्लैक दिखाई दे रहा होगा क्योंकि मैं स्क्रीन रिकॉर्डर का यूज किया हूँ। password क्रिएट कर लेने के बाद आपको नेक्स्ट कर लेना है। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पे not now signing करने कहेगा। अगर आप साइनिंग करना चाहते हैं तो साइनिंग कर सकते हैं, अदरवाइज not now पे क्लिक कर लीजिए। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पे not now भी दिखाई देगा, not now पे क्लिक कर लीजिए। उसके बाद आपके सामने जो भी टिक है इसे अनटिक पहले यहाँ से कर दीजिए। यहाँ से अनटिक कर देने के बाद यूज ऐप लॉक पे क्लिक कर लीजिए। अगर आप फिंगरप्रिंट लॉक लगाना चाहते हैं, आपके फ़ोन में दिया है फिंगरप्रिंट लॉक लगाना, तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं सेटिंग में जा करके, अदरवाइज आप कैंसिल पे क्लिक कर लीजिए। आप यहाँ पे चाहते हैं कि Google Drive में lock लगाना, आप इस तरीके से देख लीजिए Google Drive। आप यहाँ पे ऊपर सर्च भी कर सकते हैं, यहाँ पे ड्राइव दिखाई दे रहा है, इसके सामने जो डिसेबल इसे अनेबल कर दीजिए। अब क्या होगा, आपके Google Drive में password लग चुका है, lock लग चुका है और आप जो भी password बनाए हैं वही password से खुलेगा। अगर आप password चेंज करना चाहें तो आप सेटिंग पे क्लिक कर लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पे दिखाई दे चेंज password टाइप, आप चेंज password टाइप पे क्लिक करके password यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। इस तरीके से password चेंज कर लेने के बाद आपको यहाँ से बैक हो जाना है। अब आपके Google Drive में lock लग चुका है। यहाँ पे Google Drive पे क्लिक करता हूँ, मेरे स्क्रीन में ब्लैक ब्लैक दिखाई दे रहा हो क्योंकि स्क्रीन रिकॉर्डर का यूज किया। password दे देने के बाद ये देख सकते हैं ओपन हो चुका है। इस तरीके से आप भी अपने Google Drive में password या lock लगा सकते हैं। Thank you दोस्तों फॉर वॉचिंग my video.